नमस्कार, मैं प्रवेश गौतम और आप सबका स्वागत है छुपा खेल विद प्रवेश। पश्चिम मध्य रेल मुख्यालय जबलपुर के इतिहास में ऐसा महाप्रबंधक आपने देखा नहीं होगा शायद, जो पूरी तरह से आँख बंद करके भ्रष्टाचार की टंकी को भरने में संभवतः पूरी मदद कर रहा है। सुधीर कुमार गुप्ता के नेतृत्व में भ्रष्टाचार पर लगाम लगाने के बजाय इसको संरक्षण मिल रहा है। आलम यह है कि स्वयं सुधीर कुमार गुप्ता जी एक absconding यानी कि गायब रेल कर्मचारी, जो कि एक बड़ा कर्मचारी नेता भी है, उसके आगे लगभग नतमस्तक से हो गए हैं, ऐसा प्रतीत हो रहा है। यहाँ तक कि महाप्रबंधक महोदय सुधीर कुमार गुप्ता जी इस नेता के सामने ऐसे प्रतीत हो रहे हैं जैसे भीगी बिल्ली। इन कर्मचारी नेता के समर्थक खुलकर सोशल मीडिया में लिख रहे हैं, नेताजी के सामने किसी की नहीं चलती और वो जो चाहते हैं पश्चिम मध्य रेलवे प्रशासन कर देता है। आपको सुनकर आश्चर्य होगा कि सुधीर कुमार गुप्ता जी खुलकर इस नेता के साथ फोटो खिंचवाते हैं, बैठक करते हैं, जबकि यह नेता रेलवे के आधिकारिक रिकॉर्ड से गायब है। गायब है, चौंकिए मत, बताऊँगा पूरी बात। मतलब ना नेता ना तो अपने पद पर उपस्थित हो रहा है और ना ही उसकी कहीं और पद स्थापना या प्रतिनियुक्ति के आदेश जारी किए गए हैं। इस तरह से अनाधिकृत तौर पर एक कर्मचारी नेता को संरक्षण देने पर सुधीर कुमार गुप्ता का नाम भविष्य में काले अक्षरों में लिखा जाना चाहिए। संभवतः यह पहला मामला होगा जहाँ एक महाप्रबंधक खुलेआम नियमों को तोड़ते नजर आ रहे हैं। आज के छुपा खेल में बताऊँगा, दिखाऊँगा क्या है पूरा मामला और खोलूँगा परत दर परत। एक विशेष निवेदन है आपसे, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। आपके सिर्फ बेल आइकन दबाने से हमें हमारा मेहनताना मिल जाता है। फेसबुक में देख रहे हो तो फॉलो जरूर करिएगा। देखते रहिए छुपा खेल विद प्रवेश। स्वागत है। आप एक बार मेरे यूट्यूब चैनल या फेसबुक पेज को स्क्रॉल कर लीजिए। फरवरी और अप्रैल में, मार्च में भी आपको कर्मचारी नेता से संबंधित कुछ खबरें मिलेंगी। इन खबरों में मैंने पश्चिम मध्य रेलवे में चल रहे भ्रष्टाचार की पोल खोली थी कि कैसे कर्मचारी नेता को लाभ पहुँचाने के लिए नियमों को खुलेआम तोड़ा जा रहा है, वह भी आला अधिकारियों के संरक्षण। अनियमितता की जा रही है लगातार, घोटाले हो रहे हैं। मेरी इन खबरों के बाद रेल प्रशासन थोड़ा सा होश में आया था और नियम विरुद्ध तरीके से कर्मचारी नेता को किए जा रहे भुगतान को छुपाने के लिए रिकवरी नोटिस ज़रूर जारी कर दिया ताकि मामला ज़्यादा तूल न पकड़े, जिसमें लगभग 20 या 30 लाख रुपए की रिकवरी निकाली गई थी और बकायदा चिट्ठी लिखी गई थी। पर आज दिनांक तक इस रिकवरी को लेकर क्या किया गया, इस पर रेल प्रशासन चुप है। मेरे कई सवालों के जवाब महाप्रबंधक से लेकर नीचे कोई भी अधिकारी नहीं दे रहा है। यहाँ तक कि इस मामले से जुड़े दस्तावेजों की प्रमाणित प्रति के लिए लगाई गए लगाए गए आरटीआई आवेदन का भी आज दिनांक तक जवाब नहीं दिया गया है। तत्कालीन भोपाल डीआरएम सौरभ बंदोपाध्याय, तत्कालीन पश्चिम मध्य रेलवे के एजीएम शोभन चौधरी तक इस नेता के आगे नतमस्तक से होकर काम कर रहे थे शायद। पश्चिम मध्य रेलवे में मान्यता प्राप्त यूनियन है मजदूर संघ, यानी WCRMS. इसके महामंत्री है अशोक शर्मा। अशोक शर्मा का मूल पद है सीएलआई यानी चीफ लोको इंस्पेक्टर। यह पिछले लगभग 11 सालों से, लगभग 11 सालों से यूनियन की प्रतिनियुक्ति पर है। आरटीआई से प्राप्त, एक आरटीआई पहले लगाई थी, उससे प्राप्त जानकारी अनुसार 31 मार्च 2023 को अशोक शर्मा की प्रतिनियुक्ति समाप्त हो चुकी है। नियमानुसार अशोक शर्मा को 1 अप्रैल 2023 से अपने मूल पद यानी सीएलआई में ज्वाइनिंग देनी थी, चीफ लोको इंस्पेक्टर भोपाल में, क्योंकि अप्रैल में अशोक शर्मा का प्रतिनियुक्ति आदेश जारी नहीं हुआ था। इसके अलावा मजदूर संघ को रे, जो रेलवे को लगभग 30 लाख रुपए का भुगतान भी करना है। सूत्रों से प्राप्त जानकारी अनुसार आज दिनांक तक ना तो अशोक शर्मा ने अपने मूल पद पर ज्वाइनिंग दी है, ना ही छुट्टी का कोई आवेदन दिया है। टीआरओ शाखा में कम से कम इसकी जानकारी नहीं है। महत्वपूर्ण बात यह है कि सूत्रों द्वारा प्रदान जानकारी अनुसार अशोक शर्मा को अभी तक पश्चिम मध्य रेलवे ने प्रतिनियुक्ति पर जाने के आदेश जारी नहीं किए हैं। यानी तकनीकी तौर पर देखा जाए तो अशोक शर्मा रेलवे की नौकरी से absconding माने जाने चाहिए, यानी गायब बिना सूचना के, वो भी लगभग पाँच महीने।
अप्रैल से अभी तक जोड़ेंगे तो अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त पाँच महीने हो गए, सितंबर चल रहा है, छठवां महीना। आपको यह जानकर भी आश्चर्य होगा कि अशोक शर्मा खुलेआम महाप्रबंधक के साथ मीटिंग कर रहे हैं, फ़ोटो खिंचवा रहे हैं और विभिन्न सोशल मीडिया पर उनके समर्थक यह फ़ोटो डाल भी रहे हैं कि अशोक शर्मा जी मिल रहे हैं। पश्चिम मध्य रेलवे के मुख्यालय में पीसीपीओ सहित लगभग समस्त आला अधिकारियों से अशोक शर्मा की मुलाकात लगातार हो रही है। इसके प्रमाण देने की आवश्यकता नहीं है, आप कार्यालय जाएँगे आपको पता चल जाएगा। यहाँ तक कि भोपाल रेल मंडल में रेल मंत्री तक का स्वागत अशोक शर्मा ने किया और उनको ज्ञापन आदि भी सौंपा। संभवतः रेल मंत्री को न तो drm भोपाल ने और ना ही GM ने यह जानकारी दी थी कि अशोक शर्मा की अभी प्रतिनियुक्ति नहीं हुई है और वो तकनीकी तौर पे absconding है। मतलब साफ है, अशोक शर्मा यहीं मौजूद है, पर एक भी रेलवे अधिकारी यह बताने को तैयार नहीं है कि अशोक शर्मा वर्तमान में यानी रेलवे के आधिकारिक दस्तावेज में का, कहां पर पदस्थ है। लगभग एक महीने पहले मैंने आरटीआई भी लगाई थी, अभी तक उसका जवाब नहीं आया है। अब अपील का समय आ गया है। जो नहीं दी ज्वाइनिंग, छुट्टी का आवेदन दिया नहीं दिया, कोई नहीं बोल रहा। हमारे सूत्रों ने यह भी बताया कि मूल पद उनका टीआरओ शाखा में है, वहाँ पे आज की डेट में कोई भी जानकारी नहीं है। यही सवाल महाप्रबंधक सुधीर कुमार गुप्ता से भी मैंने पूछा, और सुधीर कुमार गुप्ता से लेकर PCPO, CPRO, Bhopal drm, senior DPO आदि सभी अधिकारी खामोश। एक सवाल था कि एक कर्मचारी की नियुक्ति कहाँ है, उसकी जानकारी देने में क्या तकलीफ है महाप्रबंधक महोदय? इस खामोशी का मतलब शायद आप जानते हो या समझ सकते हो। ऑफ रिकॉर्ड कुछ वरिष्ठ अधिकारी ये कहते हैं, ऑफ रिकॉर्ड नाम नहीं बताते क्योंकि नौकरी का सवाल है, सीआर में बिगड़ जाए, कि GM सुधीर कुमार गुप्ता जी ही साइलेंट है तो बाकी लोग क्या कर सकते हैं। और एक और बात रेलवे से जुड़े सूत्रों का कहना है कि महाप्रबंधक सुधीर कुमार गुप्ता जी की कुछ अति महत्वपूर्ण पोल, यानी शायद कुछ लेन देन से संबंधित संभव था गड़बड़ी की जानकारी अशोक शर्मा को है, ऐसा सूत्रों का कहना है। ये दबी जुबान चर्चा भी की जा रही है। और GM सुधीर कुमार गुप्ता जी को यह डर है कि कहीं अशोक शर्मा उनकी पोल न खोल दे, इसलिए वो भी चुप है। क्या सूत्रों की यह जानकारी सही है? आपको पता हो तो जरूर बताइए, पर हालात इस ओर इशारा कर रहे हैं कि जब GM की चुप्पी है, इसका मतलब दाल में कुछ काला है और कहीं सूत्रों की बातें या जो दबी जुबान चर्चा है वह सच तो नहीं। एक और बात जो जबलपुर के सूत्रों से निकलकर बाहर आ रही है, लोग दबी जुबान चर्चा भी कर रहे हैं कि GM सुधीर कुमार गुप्ता जी का रिटायरमेंट नजदीक है, अक्टूबर में उनका रिटायरमेंट है और रिटायरमेंट से पहले GM साहब कुछ विशेष फंड की व्यवस्था में लगे हैं शायद, ऐसी चर्चा है वहाँ पे, जिसमें अशोक शर्मा संभवतः उनकी मदद कर रहा होगा।
क्या यह बात सच है? महाप्रबंधक महोदय, जवाब दे दीजिए। मीडिया के सवाल का जवाब दे सकता है और कोई अनैतिक सवाल नहीं है। एक कर्मचारी के तकनीकी तौर पे absconding यानी गायब होने संबंधित सवाल है। महाप्रबंधक महोदय, आपके अधीन हो रहे इस तरह के कृत्य आपके प्रति, आपकी निष्ठा के प्रति सवाल खड़े करते हैं, उसको संदेहास्पद बताते, बनाते हैं। यहां तक कि लगातार भ्रष्टाचार की खबरों पर आपका चुप्पी साध लेना, उसमें कोई एक्शन न लेना, आपकी निष्ठा संदेहास्पद सी प्रतीत कर रहे हैं। जो भी हो, पर मामला गंभीर है। एक कर्मचारी नेता को इस तरह से संरक्षण देना के पीछे कुछ संदेहास्पद मंशा जरूर दिख रही है, शायद GM की या किसी और। एक और बात बता दूं, तकनीकी तौर पे चूंकि 1 अप्रैल से अशोक शर्मा के कोई आदेश नहीं निकले हैं, तो रेलवे द्वारा उनको वेतन का भुगतान भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि कोई अटेंडेंस नहीं है, पता ही नहीं है व्यक्ति कहां है तकनीकी तौर पे कागजों में। फिर भी हमारे सूत्रों ने बताया कि हर महीने लाखों रुपए का वेतन और अन्य भत्ते अशोक शर्मा के खाते में बकायदा जा रहे हैं। पीआरओ से जुड़े सूत्रों का कहना है कि उन्होंने अब शीट बनाना बंद कर दिया है। जब मैंने खबर दिखाई थी उसके बाद से, तो सवाल उठता है कि आखिर ये वेतन पत्रक साइन कौन कर रहा है? कार्मिक के अधिकारी सीनियर डीपीओ या एपीओ या डीलिंग क्लर्क? गंभीर अनियमितता का मामला है। क्या पश्चिम मध्य रेलवे के एसडीजीएम, विजिलेंस के सबसे बड़े अधिकारी पंकज कुमार शर्मा जी इस पर संज्ञान लेंगे? महाप्रबंधक महोदय जी, आपकी कार्यप्रणाली बहुत कुछ इशारा कर रही है आपकी मंशा के प्रति। हमारा प्रयास आपको कैसा लगा जरूर बताइएगा, और यदि हो सके तो इस खबर को GM महोदय तक जरूर पहुंचाइए। पसंद आया हो तो लाइक और शेयर जरूर करें, सब्सक्राइब भी करें। फेसबुक में देख रहे हैं तो फॉलो बटन जरूर दबाएं। बहुत बहुत धन्यवाद।